प्यारे बच्चों, आओ पड़िये कलास फिफ्थ दा स्वागत जिन्दगी बुक दा चैप्टर नंबर फाइव कुद्रत अत्यवात्ता वरन नाल प्यार पहला टॉपिक हैगा मोमजा में दिल फाफ्यांदी वर्तों तो गुरेज कहानी चोले वाले मास्टर जी तेनन दिना तो बच्चे आपस वचको सरमसर कारे सान ओ ए गल जानन ली उत्सक सान के नमे मास्टर जी अपनी डाइरी यते रोटी वला डबबा कपड़े दे बने थेल ले विच्छी क्यों ले अंदे हन ओनाने ता ओनादा नावी चोले वाले मास्टर जी राख ले आसी अज राणे ने चे जिकद्यां पच्छी ही ले आ सार जी मोम जामें दिल फाफे किनने सोने अंदे ने पर तुसी कपड़े दा थाल लाई क्यों लाई के अंदे हो मास्टर जी थोड़ा जय मुस्क्राए सारे विद्यार्थी बहुत त्या अननालोना वाल देख रहे सान मास्टर जी ने बहुत ही प्यार न बोलना शुरू कित्ता प्यारे बच्छे मैंनों तुहां डी आपसी को सर्मसरतो ये अंदाजा हो ग्यासी के तुसी कोज पुच्छना चौन दे हो पर पुच्छनी रहे एक कहानी भी दस दा हां पर पहला एक अलपल्ले बननो के कदे वी किस्से तों भी स्वाल पुच्छन लीचे जिकना मननो स्वाल पुच्छन वालीविद्यार्थी ही उषयार इंसान बन दे हां ते हो आर किस्म दग्यान प्राप्त कर दे हां जी सर्ञी सारी बच्छे रलकी उच्ची वाजविच बोल दे हां शाबाश तुई सारी बहुत से आने हो पौलेपा लेवी मास्टर जी ने गल अग्गेवदाई चोले दी गल जे तो हानू एक सतर्च दसनी हुवे ता मैं ए कह सकदा हां कि कपड़े दा चोला रखना मेरी आदत है मैं बजार विच्चों वी कुझ खरीद के ले अना हुवे ता अपना ए थैला चोले कोले रख दा हां ते मोम जामें दी लफाफे में कदे वी नहीं वरते क्यों सार जी एना दा ता फायदा ही बहुत है वरतो तो सोट दियो सुखे ने खड़े हो के पुच्चा बच्चे ओए मोम जामें दे लफाफे बहुत खतरनाक हुन देने राणी को और ने पुच्चा ओ कि में जी इना लफाफेंदा एकनीस गोने एक नुकसान ने मास्ट जी ने दसना शुरू किता सारे वद्या थी हरा नीना सुना लगे मास्ट जी ने गल अगे वदाई जी में सुखा से ने कहा वर्तो ते सोट देओ पहला इसे गल दा नुकसान सुनो एहा वाना लोड के नालियांच फस जन्देने पाणी दा निकास रुक जन्दा है पाणी फिर गलियांच खड जन्दा ते मक्खी मच्चर पैदा हुन दे हान इस तरह सी बिमार हो सकदे हान तो हा डिगल सही है सर जी कई दिन होगे सा डिगल इच यों ही पाणी खड़ा हो गया है नाली च आ मोम जामें देल फाफे फसे होई हान हर गुन्ने दस्या बिल्कुल होर सुनो इनल फाफे नू डंगर पशु वी कोज खान वली वस्त्वंदे नाल निगल जान्देने असी कई वार सबजी दे शिल्लर जा बेन्य रोटिया नल फाफेंच पाके सोट दिन्दे हां इना दे खान नल पशु वनू की हंदा जी गुर्लीन ने खड़ेओ के पिछ्या एहा जमनी उन्दे पुत्त किन्ने पशु इना दे खान नल ही मर गये ने नारा नदियेंच सुट्टन नाल पाणी वाले जीव मर जान्देने अच्छा जी सारे हरा अंसान सार जी इनना अगला देने चाईदी फिर पर दीपने सला दित्ती एक वर सारे नू अधी गल जा चगी पर बच्चो जदो असी इननू अगला उन्दे हां इना चो बहुत ज्यादा खतरना गयसा निकल दियाने जो वात्तावर नू पर दूशित कर दियाने फेर तांजी इनना नू मिट्टीच दब देना चाईदा ना ता फिरोड के नालियां बांद करन ना ही डंगर खा के मरन ते ना ही माडियां गैसा निकलन सीरत कौरने के हां तेरी गाल ठीक है सीरत पर हुण दब्बन वाली गाल भी सोनलो एह जारां साल गल्दे नहीं मिट्टीच उमें ही पैरेंदे ने एस तरह ता मिट्टीदा पुजाओ पन कट जू सड्य फसला होनो हट जान गियां आज डे फोल बुटे ने एनी होने ओहो फेर तांजी तुसे सही हो असी वी आज तो इनल फाफें दी वरतों बंद कर देंगां जी कई बच्चे कठे ही बोले वेरी गुड बहुत वदिया वद्यार्थियो फिर आएं दसो भी होन सबजी खांड चाह कादे चला या करोंगे हट्टी दुकान तो अपड़े दे बने चोले अंच जी सारे राल के बोले सोवद्यार्थियों तुस समझगे के मोम जा में दिल फाफे ते प्लास्टिक तसमान जे सुच खांड पीन वाली है काप पलेटां पाणी दियां बोतलावी शामलने साड़े कुदर्ती श्रोतानू पर दूशत कर देने हान जी जिवें हावा मिट्टी तो पसाडली कुदर्ती श्रोतने इननानू खराब कर देने ग्यान दीपने दस्या बिल्को सही आजी तोहा डिगल हुन तुसी प्लास्टिक दियें खतरनाक जी जाँ आपनी वर्तोंगे ते अपने माता पिता ते आंडगवाननू वर्तों ना करन ली प्रेर्थ करोगी हान जी सारे बच्चयाने उच्ची वाच गया सर जी तोहाड डियंगलान सोनके एक बोली जोडिया जी हुने बैठे बैठे ने सुनामा जी राणे ने निमरता नल पुछया सुनाओ बैटे साफे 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 मित्रो असी नहीं वर्तने मोम जम्मे दे लिफाफे सारे विद्यात्याने ताडिया मारिया एक नारा है प्लास्टिक नहीं कपड़ा सही बैठे आवो कुछ प्रशना दे उत्तर देए अधे आपक कपड़े दे थला क्यों वर्त दा सी बैठे युद्यव अधे उत्तर आये गा क्योंके अधे आपक नू पता सी के पलास्टिक दे लिफाफे वर्तन दे की की नुक्सान है दूसरा प्रशन है मौमजा में दे लफाफ़े की नुकसान हन ते बच्चे उसी पिछे पढ़े आ के मौमजा में दे लफाफ़े साध्डे जडे कुदर ती वा सरो होता हावा तरती ते पानी इना नू नुकसान पचान दे हन की सबजी दे शिलड बेन्या रोटियां गुझने आता लफाफ़े पाक सोट देना चाहिदा है ते बच्चों इदा उत्तर आएगा नहीं क्योंके कुछ पशु इनना लफाफियां दे वेच्च पैया हुएं चिज्जानु खान नू जदो खान दे हन ते लिफाफिय उना दे अंदर चले जान दे हन ते उना दी मौत भी हो जान दी है था कोसन ह प्लास्टिक त्षमान क्यों नहीं लाना चाहिदा तो बच्चों इस प्लास्टिक दे नुकसान पिछे पड़ चुके हैं पंजबा प्रशन है कि इस कहानी विछ ले दे आपक दियां केडियां गल्लां चंगी लगियां प्लास्टिक नू ना वरतन बारे जड़ी उना ने गाल समझाई ओ सनुचंगी लगी शेमा प्रश्ण गर मॉमजा में दिल्फाफ्य तो किमें बचे जा सकदा है जे कर असीप प्लास्टिक दि जगावरतिये था फिर झाल दिल्फाफ्य नाल मिट्टी दी उपजाऊट शक्ति वद्दी है ज्या कट दिया ते दा उत्तर आएग बिमार हो जान दे हाँ नालियां खाल ते सीवरेज दे पाणी दा निकास मोम जामे दे लिफाफे ना ठीक रेंदा है जा नहीं तेदा उत्तर आएगा नहीं उक्त कहाणी तो असी की समझे है बच्चो एस कहाणी दे विच्चो सानू पता लग गया के सानू जड़े पलास्टिक दे लिफाफे जाँ पलास्टिक दे चिज़ा नहीं वर्तने चाईदिया क्योंके इसाड़ी खुदर्थी साधना, हवा, पाणी अते तरतीनू खराब कारे हाँ इस करके जेका रसी इन्ना कुदरती सुरोत्तानू बचाउना चाउन्दे हां तसा नू प्लास्टिक दी वर्तों ना करन्द प्राण करना चाईदा है प्लास्टिक दे लफाफियां दे नुकसान बरे दसना अते उन्ना नू प्रेरत करना है के कट तों कट प्लास्टिक दे लफाफियां दी वर्तों कित्ती जावे अते बारों समान लियान वास्ते हमेशा कपड़े दे ठैले नू ही वर्तिया जावे ऐस तरहासी मोमजा में दे लफाफियां नू ना वर्त के कुदरती सुरुतानू बचा सकती हां